नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे hera pheri 3 की। जी हाँ, दर्शकों को hera pheri सीरीज की फिल्में काफ़ी पसंद आई। इसके लवर्स काफ़ी खुश नज़र आते हैं जब ये फिल्म आती है पर्दे पर, क्योंकि फिल्म आपको गुदगुदाती है, हंसाती है। अब फिल्म की ओरिजिनल कास्ट यानी अक्षय कुमार, suniel shetty और बाबू राव यानी कि paresh rawal की तिकड़ी एक बार फिर से धमाल मचाने के लिए तैयार है। hera pheri 3 की फिल्म में अक्षय कुमार का कमबैक हो चुका है। जी हाँ, कमबैक इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अटकलें ये लगाई जा रही थी कि उनकी जगह kartik aaryan इस फिल्म में नजर आने वाले थे। हालांकि जब ऐसे में बात kartik aaryan की आई तो काफ़ी बवाल मचा सोशल मीडिया पर। hera pheri सीरीज के जो फैंस हैं उन्होंने रिएक्ट भी किया और कहा कि भाई kartik aaryan की जगह अक्षय कुमार को ही होना चाहिए क्योंकि इस फिल्म में काफ़ी सूट करते हैं। दर-, लोगों ने उनकी डिमांड की और फिर काफ़ी देर के बाद, काफ़ी चीज़ों के होने के बाद अब फाइनली इस फिल्म में अक्षय कुमार की वापसी हो चुकी है, कमबैक हो चुका है। दोस्तों, hera pheri 3 की जब बात चली थी तो नई कास्ट की वजह से काफ़ी चर्चा में आई थी। अक्षय कुमार ने कहा था कि उन्होंने इस फिल्म से किनारा कर लिया है और इसके बाद kartik aaryan को कहा गया था कि यह फिल्म का रोल ऑफर किया गया है, उनकी झोली में फिल्म गई है। लेकिन सोशल मीडिया पर जो फैंस हैं, फैंस फॉलोअर हैं, उन्होंने काफ़ी बवाल किया और ट्रोल किया और भी चीज़ें की, रिक्वेस्ट की। तो इसका नतीजा फाइनली ये रहा कि अब इस फिल्म में आखिरकार अक्षय कुमार दोबारा वापस आ गए हैं और जो फिल्म की तस्वीर बाहर आई है, जो आपको दिख रही है, उसमें अक्षय कुमार भी नजर आ रहे हैं। फिल्म में एक बार फिर से राजू, श्याम और बाबू राव का किरदार नजर आएगा और इसके कैरेक्टर वही होंगे, यानी कि अक्षय कुमार, suniel shetty और paresh rawal. लेकिन दोस्तों, कई जगह मीडिया में खबरें चल रही कि hera pheri फिल्म की शूटिंग शुरू हो चुकी है। फिल्म की शूटिंग शुरू होने के बाद जल्द ही सिनेमाघरों में नजर आएगी। तो इसकी सच्चाई भी हम आपको बता दें कि दरअसल अभी hera pheri 3 की शूटिंग शुरू नहीं हुई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक hera pheri 3 की शूटिंग शुरू नहीं हुई है, लेकिन फिल्म के तीनों एक्टर्स फिल्म के प्रोमो शूट के लिए एक साथ नजर आए और उसी वही तस्वीर सामने आई जो प्रोमो शूट के दौरान सभी की तस्वीर एक साथ ली गई थी। अभी कहा यह जा रहा है कि फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है और ये सिर्फ फिल्म का प्रोमो शूट हुआ है ताकि जो इसके फैंस हैं, जो सोशल मीडिया पे चीज़ें चल रही थी, ट्रोलिंग हो रही थी, उसके बारे में फैंस को ऑफिशियल न्यूज़ मिल जाए, खबर मिल जाए कि तीनों कलाकार, फिल्म के जो ओरिजिनल कलाकार हैं फिल्म के, वो फिर से एक साथ नज़र आएंगे और इसमें कोई परेशानी नहीं है, कोई बदलाव नहीं किया गया है। यही बात है कि फिल्म की जो तस्वीर है उसमें तीनों कलाकार suniel shetty, अक्षय कुमार और paresh rawal एक साथ नजर आ रहे हैं।
तो दोस्तों, आपके लिए अभी बता दें कि आप इस फिल्म का इंतज़ार कर रहे हैं तो इस फिल्म के बारे में जो भी अपडेट होगा हम आपको बताएंगे। लेकिन एक चीज़ आपको और बता दें कि इस फिल्म के जो निर्माता है नाडियाडवाला और अक्षय कुमार, इन दोनों के बीच में अनबन की खबरें भी सामने आई थी। दरअसल इन दोनों के बीच में पहले कुछ हो गई थी, प्रॉब्लम्स हो गई थी, रिलेशन को लेकर कन्फ्यूजन हो गया था और उसके बाद इसी वजह से अक्षय कुमार की खबर आई थी कि वह इस फिल्म से किनारे हो गए हैं, इस फिल्म में नज़र नहीं आएंगे और इसकी जगह kartik aaryan को लिया गया है। लेकिन अब ऐसी बात नहीं है, यह बिल्कुल साफ हो चुका है। आपको और भी एक चीज़ बता दें कि जो के आर के हैं, के आर के भी ट्वीट करके बताते हैं कि 2007 में अक्षय कुमार ने फिरोज नाडियाडवाला की फिल्म वेलकम प्रोड्यूस की थी और उसके बाद दोनों ने तय किया था कि वो फिर कभी एक साथ फिल्मों में काम नहीं करेंगे। बीते 15 साल से एक दूसरे के दुश्मन हैं और अब साथ में hera pheri 3 कर रहे हैं। ये सबूत है कि बॉलीवुड में कोई भी हमेशा के लिए दोस्त या दुश्मन नहीं है। तो के आर के ने बताया कि किस फिल्म को लेकर अक्षय कुमार और फिरोज नाडियाडवाला के बीच में जो चीज़ें थी वो सही नहीं रही थी और साथ में काम करने का तो उन्होंने फैसला नहीं किया था। लेकिन इन सारी चीज़ों को किनारे रखते हुए अब एक बार फिर से जो फिल्म है hera pheri 3, उसके सारे कलाकार, पुराने कलाकार जो हैं एक साथ नजर आएंगे। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो जो जानकारी दी थी हमने आपको hera pheri 3 के बारे में, और वो भी चीज़ें क्लियर कर दी कि फिल्म की शूटिंग शुरू हुई है या नहीं है। हमारे इस मंच पर आपको जो भी जानकारी मिलेगी बिल्कुल सही जानकारी मिलेगी। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, यूट्यूब चैनल को, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और इसे लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें।